आई दोस्तो आज का खेल दोस्तो गतार मंत्री उर्फ जुम्मन खां की परवरिश और डाकू कुंदन सिंग आई दोस्तो दरबार लगा है और फिर क्या बाचीत होती है महराज बैठे हुए हैं और क्या बाचीत होती है बाच क्या है और मेरे महराज जी बाच क्या है और महराज जी जब कि आजे थे दरबार में भी कभी शारक खुशियों से दरबार खिल जाता था और उदासी खमों सी जो दिल कर दो द्वारपाल तुम उससे पूछ रहे हो उदासी का काना तुम तो जानते हो कि हमारी इतनी वाँ आवस्था आ गई है और इश्वर ने लजाने मुझसे क्या भूल हो गई है जो आज तक ये दरबार सुना है और हमने प्रण किया है कि जब तक इस दरबार में कोई संतार नहीं पैदा होगी तब तक हमने एक मंदिर बनमाय था उसमें चाला डलबा दिया है कि पूजा नहीं होगा इशर्ये सब कुज दिया राज पाट धन दा कोन भूल मुझसे हुई जो दिया नहीं संता ना जाने कौन से ऐसे मुझसे भूल हो गई है जो इशर्य ने आज तक इस दर्बार में खुशियों का कोई नाम निशान नहीं है अरे महराज ये तो सब इशर्य भगवान की दिनी ये तुम्हे बरसों से देखता चलाया रहा हूँ लोग यही कहते हैं कि इशर्य की खिर्पा होगी तो ये महराज खुशियों से भर जाएगा आखर कब मेरे ना रहने के बाद अरे महराज कहने की कोई बात नहीं हमारे गाओं में एक लड़की एक लड़की जिसकी उमर थी 90 साल पिर आखरें भगवान जो नहीं टपकाए दिन मामिला लड़का पैदा हुईगा उमर उसकी 90 साल उस लड़की तेड़ा दिमाख ना रख्या वो लड़की है आखरें लगवान जो अब लेह लेह घुमए बताईए महराज होकुन करिए महराज हमको लगता है महराणी जी धर्वार में परवेश हो रही आई शुमान भव त्वारभाल मेरे महराज मंदिरों और मस्दियों में ताला डर्वा दिया है कोई हिंदु भाई मंदिर में पूझा नहीं कर सकता है कोई मुसल्मान भाईजान नमाज नहीं पड़ सकता है उन्होंने कहा है कि कई साल भीद गए इतनी उमर आ गई कोई संतान मेरे नहीं पैदा हुई रातो दिन चिंतित रहते हैं मेरे स्वामी क्या करूँ उन्हें कैसे समझाओं कहते हैं सब्र का फल मीठा होता है सुख दुख जिन्दकी के दोप पहले होते हैं कभी पहले सुख है तो बाद में दुख या पहले दुख तो बाद में सुख है ना आज मैं बहुत खुश हूँ दौरपाल चलूँगी स्वामी से बताओंगी कि मेरे पास कौन इसी दिल दिल में खुशी है अवस बताओंगी है ना अने जी कुछ ताखे माप होए तो कुछ कही बताओ हमरे ख्याल नहीं लिलका बच्चा भे और नहों कोई मीध है तो हमका गोद न लए लिए अरे आप इतने उम्रदार आपके बाल बच्चे हैं कहां आपके और नहीं है अब ही हमरे अपक ब्याओं नहीं हुआ तो मरे पिदाजी का भी विवार नहीं हुआ है तो आप कैसे पैदा हो एक दिन बहुत लई के देखो मैं माता जगर जनी जगदंबे अंबय मया की पूजा करती चली आ रही हूं उनकी भगतन हूं उन्हीं की पूजा करती हूं चलती हूं आपने स्वामी को एक खुशकबरी आवसी बताऊंगी द्वारे तुम्हारे बाड़ी भीर हो जगदंबा मया मया दुआरे तुम्हारे बाड़ी भीर हो जगदंबे मया पांजिन कबा लगे वरी जगदंबा मया दुआरे तुम्हारे बाड़ी भीर हो जगदंबा मया महाराज के अपने स्वामी के जड़नों में आपकी महाराणी का साधर प्राम सिवकार हो महाराणी ये प्रानात इतने चिंतित क्यों बैठे हो आपके मस्तक पे चिंता की लगीरे क्यों खिची हैं इसका काराण क्या हो सकता है आपकी जज़वाद में जानने की कोशिश कर रहे हो बताईए फरमाईए महाराणी तुम्हे जानते हुए और ये बात फिर मुझसे पूछ रही हो कि मैं क्यों दास रहता हूँ क्या बताऊं तुम्हे घंभरी दास्ता क्या बताऊं तुम्हे गंभरी दास्ता बीतवादी गई है हमारी उमर एक बालक का नामें पिता बन सका बस यही फिक्र रहती है शामो शहर इसलिए तो मैं आपके पास आई हूँ मैं खोसकबरी बताने के लिए आई हूँ मैं इसलिए सुन्ये महराज तुम्हे बताना तुम्हे बताना चाहती दिल की बाते बाग परवार का लेह लहा जाएगा बाग परवार बाग परवार का लेह लहा जाएगा इस खुसर से लदी एक फूल की डाली हुमें आप उसे कहना चाहती यहीं प्राड़ ठती आपसे कहना चाहती यहीं काड़ पत तुम्हार बात ने वाली हुए आपसे बाहरानी आप जिनकी दोई उमत हुए तो नहीं तुम मुझे खुश करने के लिए आइसे बच्चा मुझसे बोल लाई इस तुम्हार पुरा पुरा पुराना मुलाजी में उल्टी से दिवाते किया करता है कि अच्छा ये मेहनत है ठीक है बहरानी का ख्याल लखो और जो वस्त मंगाना हो महरानी तुम इससे बता दिया करो और ये सारा सामान मोई जाए अब से रुपे ले लिजे मुझे जाव बजार चले जाओ निमू लेते हैं ना अचाल लेते हैं ना खाटाई लेते हैं ना जी मतला आता है मेरा जल्दी जाओ ना क्या आपका जी मतला हम माच पटी चीजिए हमार खाए जल्दी जाओ बजार को हाँ तो तुम्हारा ऐसा है तुम्हारे पेट में कही बाई गॉल्ला तो नहीं बन गया गाईस तो नहीं बन गया इसलिए हाँ यही बात ही क्योंकि आप जन्स मेलेडी लेड़िशों का जब दो तीन मेहने का पेट में कुछ गर्भ रहता है तब जी मतलाय करता है खटाई चीजी खाया लिती है आज जी मतलाना बंध हो जाता है है नहीं डोलक मास्टर तूफान चलो जाओ इंतिजाम बाजार जाओ खटाई वटाई लेका आना इंतिजाम मत कहो कादे के शुखा मनाई बुहो सुमाना तिनाही कादे के सुखा मनाई बुहो सुमाना तिनाही पेचुका मनाईब हो शुमाना तिनाही का दे पेचुका पेचुका मनाईब हो शुमाना तिनाही का दे पेचुका मनाईब हो का दे पेचुका मना तिनाही का दे पेचुका मनाईब हो शुमाना तिनाहु साही गुलाम, आईए दर्मार में आपको याद किया गया है बनाग के बिजली हो अफ़त के जो सिला समंदर हूँ मैं दस लूँगा जहरी लाना गजगर हप लाव जास्ते का अधमाने में दम नहीं जमाना हम से हैं दमाने से दारपाल, महामती दाला सिंग को इस वक्त क्यों बला रिया है क्या काम है महराज ने आपको याद किया क्या महराज ने आपको याद किया है चलो हम चलते ही क्यों बलवा है मुझे क्यों बलवा है मुझे हाज दाबेदर मैं अपना दोनना इल बिछा दू महाराज के कर्णों पर अपना स्री से चाहा दू मैं वनाग हूँ पिंकाटे सब को करवना दू महाराज के हुप पर अपने ने ने बिछा दू अजी मुक्ता कुछ बॉलो दी अजी मुक्ता कुछ बॉलो दी हाज मेरे महाराज क्यों पुल्वाओ है मुझे और बत्राओ तो क्या बात है राजन महामत्री दौलत सिंग को इस वक्त बॉलाने का क्या मतलब है मत्री दौलत सिंग मैं कुछ पूछन चाहता हूँ मत्री दौलत सिंग पूछता हूँ मैं एक सवाल पर जाओ मेरी दुक में रहे या रहती है खुश हाल आखिर मेरी परजा कैसी है भाई यह तुम्हारे मुख बिंद से जानना चाहता हूँ तो सुने दा महराइट आप की साल पर जा यह खुश आ है आग का नाम लेता दमाना सभी राजी जो है हकीकत और पया मैं करूँ ना चुपाऊं जरा ना चुपाऊं जरा आप महाराज मैं जिस तरह निकलता हूँ बस आप ही के नाम की जैजाकार करती है प्रजार महाराज वो सामने बांदी आना चाती है आखिर क्या बात है महाराज आपको एक खुशकबरे सुनाने के लिए आई हैं महाराज सुन लीजिये आज का ताजा हाल महलों में पैदा हुए दो सुन्दर है ना अर महलों में पैदा हुए है दो सुन्दर है का तानी तुम सत्त कह रही हो हमाराज दो पुत्रों का जन्मू आए है ये तो इश्वर की किरपा है आज मैं बहुत प्रशन हूँ बहुत खुश हूँ खुश कबरी सुन कर तेरा और हुआ कले जाचा मेरी सबिम दाथ को पूर करे करता मंत्री सब लोग मनाओ और हीरे मोती सोना चांदी जाकर खुब लुटाओ नगर में जो दुखिया है या उनको धनरास गहाओ नाच गाने के साथ खुशी में शहनाई बदवाओ बांदी आखिर तू खुश खबरी ले करके आई है बोल तुझे क्या इनाम दूँ मुझे शह इनाम दूआ ये कितावर में बैठे वे ठीक हो माराथ जार पाल बांदी को इसाइनाम दिया जाए कि तावा जिंदगी बैठ कर खाए अर्दी जो राजा करी को कांगे नी वहाई कांगे नी माना आए कांगे नी माना आए पति जो जो राजा आए तो कांगे नी वहाई दिजे मोतियों के हार क्या करके हो बीचा दिजे मोतियों के हाल जा करतो हो जिचाए पति जो जो जाये राजा हमिरों मान ज़एने दा जो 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 जी आपके लाई हमु आये हरी साल जो जुद्धिये आपके गाल हमु आये हरी साल होना चुद्धाएं राद्या बले खुशी की बात है महाराज आज तक आपके कोई अलाद भी थी आज इशर की करपाशे तुम्हारे घर में महामंत्री दौल सिंग तुम यहाँ जर्बार का काम देखो मैं जा रहा हूँ राज बहल बच्चों की मुलाकास करने के लिए ठीक है महाराज चलिए एक नहीं दो अलाद मैंने सोचा था कि महाराज क्या मरने के बाद यहाँ का राजा मैं बनेंगा लेकिन सारी हज़रत हमारे दिल में डब करें गई अब राजा नहीं बन सका आज महाराज की एक नहीं दो दो अलादों का जन्म हुआ है खर कोई बाद भी समझो दो अलादे नहीं महाराज की बलकि हमारे दो काल पैदा हुए है तो जानता है मुझे यहाथ कितने साल हो गए यहाँ 27 साल यह तो सोच है मद्दी बद्दर गुदर गए और मुझे 27 साल मद्दी बद्द गुजर गए मुझे 27 साल बल आख रहा और शाही महल फिर भी रहा कंदे और सोचता हूँ पर बहत यह अकर नातान है सोचता हूँ पर वहत यह अकर नातान है और इस राजी का मालिक बनू मुद्द से यह अलुमान है राजा की नदरा में रहता मैं हमेशा खार हूँ नाम दूँ धरसें का पठ्ठारी में महाराज जा रहे बच्चों को देखने लिए मा भी दखू आखिर वो काल हमारे है कैसे आज चलते हैं मंतरी शाइब यहां से जाते हैं कुस्से में और रास्ते में देखें क्या होता है यहां कहानी पर गहर करें जए यहां करो इंग जैजर ते व कह time हाँ आह